अस्सलाम and welcome back friends. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि साइक्लिन्स और cyclin dependent kinase किस तरीके से वर्क करते हैं, किस तरीके से वो एक्टिवेट कराते हैं डिफरेंट प्रोटीन्स को और cell cycle को ट्रांजिशन करवाते हैं from one stage to other stage. Cyclin basically यार प्रोटीन्स होती हैं और cyclin dependent kinase enzymes होते हैं। Cyclin dependent kinase नाम से पता चल रहा है कि वो रिक्वायर मतलब वो रिक्वायर करते हैं साइक्लिन्स को फंक्शन शो करने के लिए, एक्टिविटी शो करने के लिए। साइक्लिन्स भी अगर cyclin dependent kinase के साथ अटैच नहीं होते तो ये भी इनएक्टिव है। दोनों को अगर एक्टिविटी शो करनी है तो साइक्लिन्स को आकर CDK के साथ अटैच करना पड़ता है। उसके बाद ये डिफरेंट प्रोटीन्स को एक्टिवेट कराते हैं ताकि सेल प्रोसीड कर सके, सेल के फंक्शन परफॉर्म हो सके, सेल मूव कर सके from one stage of cell cycle to other stage. किस तरीके से परफॉर्म कराते हैं, अगर हम एग्जांपल लेते हैं ये CDK, फॉर एग्जांपल ये CDK हमारे पास ये इनएक्टिव है और ये cyclin है ये भी इनएक्टिव है। ये दोनों जब अलग होते हैं ये इनएक्टिव होते हैं, लेकिन अगर हम बात करते हैं जब स्टेज cell cycle शुरू हुआ तो ये क्या करते हैं, cyclin आकर CDK के साथ अटैच कर जाती है और ये एक्टिव बन जाते हैं। CDK एक kinase एंजाइम है। kinase एंजाइम वो एंजाइम होते हैं जो डिफरेंट प्रोटीन को फॉस्फोरिलेट करते हैं। हमारे बायोलॉजिकल मैकेनिज्म में फॉस्फोरिलेशन मैं बता चुका हूँ कि फॉस्फोरिलेशन एज अ स्विच काम करता है, यानी किसी भी प्रोटीन को हम या उस कंपाउंड को फॉस्फेट दे देते हैं तो फॉस्फेट एज अ स्विच काम करता है, या तो उसकी एक्टिविटी बढ़ा देता है या एक्टिविटी कम कर देता है। तो CDK एंजाइम है, ये डिफरेंट प्रोटीन्स को, टारगेट प्रोटीन को जाके फॉस्फोरिलेट करवाता है। कोई भी टारगेट प्रोटीन हो सकती है, टारगेट प्रोटीन्स टारगेट प्रोटीन को फॉस्फोरिलेट करवा देगा और टारगेट प्रोटीन्स क्या करेंगी, परफॉर्म वेरियस फंक्शन। यानी कि अगर CDK, ये CDK हर स्टेज का अलग होता है, जी वन का CDK अलग होता है, एस फेस का अलग होता है, जी टू का अलग होता है और एम का अलग होता है। तो अगर ये CDK for suppose G one का था, जी वन स्टेज का CDK का था, तो ये टारगेट प्रोटीन जाके perform function of G one phase function या इवेंट्स, यानी अगर यहाँ प्रोटीन बन रही है तो परफॉर्म करेगी इवेंट्स, जाकर ये प्रोटीन बनने में मदद देगी, perform events of G one. इसी तरह एस फेस का होगा तो एस फेस के इवेंट्स को प्रोसीड करवाएगा। जी टू की अगर ये कॉम्प्लेक्स बनेगा तो वो जी टू में करेगा और एम के होंगे तो वो एम फेस के अंदर कॉम्प्लेक्स कराएंगे। अभी हम देखते हैं किस स्टेज पर कौन से जी वन कॉम्प्लेक्स, कौन से जी वन प्रेजेंट होते हैं, कौन सी cyclin प्रोटीन्स प्रेजेंट होती हैं और कौन सी CDK प्रेजेंट होती हैं। तो हमारे पास जी वन स्टेज जो होता है cell cycle का, पहला स्टेज जी वन के ऊपर हमारे पास cyclin डी प्रेजेंट होती है और हाँ और C D K four and six, C D cyclin four and C D K four and six present G one stage पे प्रेजेंट होती है। और ये क्या करती है, ये रिसीव करती है सिग्नल्स, रिसीव सिग्नल्स, जैसे हमारे पास ग्रोथ सिग्नल्स होते हैं या माइटोजेंस। ग्रोथ सिग्नल्स हमारी बॉडी को, हमारे सेल को जो आ रहे होते हैं, या माइटोजेंस, माइटोजेन वो प्रोटीन्स होती हैं जो सेल को आकर ट्रिगर करती हैं mitosis के लिए, सेल डिवीजन के लिए। तो ये जो सिग्नल्स और माइटोजेंस आ रहे होते हैं जी वन स्टेज के ऊपर, क्योंकि एक नॉर्मल सेल है जब वो बन जाता है तो वो इंटर करता है जी वन स्टेज के अंदर। जी वन पे अगर उसको ग्रोथ सिग्नल और माइटोजेंस मिल रहे होते हैं तो ये जो CDK ये एक्टिवेट हो जाते हैं, एक्टिवेट तो हो जाते हैं ये मिलकर, तो ये सेल को प्रोसीड करवा देते हैं जी वन से एस फेज़ के अंदर। तो ये जी वन स्टेज पे होता है। उसके बाद हमारे पास जी वन एस फेज़ आ जाता है। जी वन एस यानी कि जब जी वन से सेल मूव कर रहा है एस फेज़ के अंदर, उस स्टेज को हम G one S transition phase कह रहे हैं। इस फेज़ के अंदर हमारे पास cyclin E and A present होता है, cyclin ई एंड ए और C D K two, C D K two. इस फेज़ के अंदर हमारे पास ये जो cyclin ई ये कॉम्प्लेक्स परफॉर्म करता है सेंट्रोसोम डुप्लीकेशन का, सेंट्रोसोम डुप्लीकेशन। सेंट्रोसोम हमारी बॉडी में नॉर्मल सेल के अंदर एक प्रेजेंट होता है, लेकिन अगर दो सेल डिवाइड होने हैं तो उनके अंदर दो सेल प्रेजेंट होने चाहिए कि दोनों तरफ से स्पिंडल फॉर्मेशन होती है, और जब सेल डिवाइड कर जाता है तो हर सेल के अंदर एक एक सेंट्रोसोम प्रेजेंट होता है। तो सेंट्रोसोम डुप्लीकेशन ये कॉम्प्लेक्स करवाएगा इस स्टेज के ऊपर। उसके बाद हमारे पास एस स्टेज, एस के ऊपर सेम cyclin ई और ए दोनों वही प्रेजेंट होते हैं, पर फंक्शन यहाँ पर ये डिफरेंट परफॉर्म करेंगे। Cyclin E and A and C D K two, यहाँ पर ये क्या करेंगे फंक्शन, बस यहाँ पे ये cyclin ई एंड ए और CDK टू क्या करेंगे, एक्टिवेट कराएंगे हेलिकेस और पॉलीमरेज एंजाइम को। हेलिकेस और पॉलीमरेज एंजाइम को ये एक्टिवेट कराएंगे। हेलिकेस एंजाइम हमारे जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है उसको अनवाइंड करवाएगा और पॉलीमरेज उसके ऊपर एक नया टेम्पलेट, एक उसको टेम्पलेट यूज़ करके एक नया स्ट्रैंड बना देगा। तो डीएनए रेप्लिकेशन एस फेज में हो रही है cyclin ई ए और CDK टू कॉम्प्लेक्स के ज़रिए। ये डिफरेंट, ये खुद रेप्लिकेशन नहीं करवा रहे, ये डिफरेंट प्रोटीन्स हैं, एंजाइम है, उनको एक्टिवेट करा रहे हैं फॉस्फोरिलेशन करवा कर। उसके बाद हमारे पास एम फेज़, एम फेज़ के अंदर हमारे पास cyclin बी प्रेजेंट होती है और C D K one, cyclin B और C D K one present होता है। ये हमारे पास क्या करवाते हैं यहाँ पे एम फेज़ में, यानी ये इसका काम है जी टू फेज़ से निकाल कर सेल को एम फेज़ के अंदर एंटर करवाया जाए, यानी मूव सेल करता है, मूव करवाता है सेल को ये complex, move cell from G two से एम फेज़ के अंदर, जी टू से एम फेज़ के अंदर मूव करवाने के लिए cyclin बी और C D K one present होता है। और ये जो हमारे पास डिफरेंट साइक्लिन्स होती हैं ये अपना फंक्शन परफॉर्म करती हैं, उसके बाद डिग्रेड हो जाती हैं, लेकिन जो CDK होता है इसका level remain constant throughout the cycle, यानी कि इसका लेवल कांस्टेंट रहता है लेकिन इसका फंक्शन तभी एक्टिविटी शो होती है जब cyclin अगर अटैच करती है, लेकिन cyclin अपना फंक्शन करती है उस स्टेज पे, उसके बाद डिग्रेड हो जाती है। डिग्रेड हमारे पास ये प्रोटियोसोम पाथवे के ज़रिए होती है। हमारी सेल के अंदर यूबिक्विटिन एक प्रोटीन होती है, जो भी प्रोटीन हमें नहीं चाहती यूबिक्विटिन उसको उठाती है, जाके प्रोटियोसोम को देती है और प्रोटियोसोम उसको डिग्रेड कर देता है। तो ये मैंने एक ग्राफ बनाया कि जी वन एस और जी टू और एम फेस के अंदर cyclin डी जो है प्रेजेंट ऑल द टाइम। क्यों प्रेजेंट ऑल द टाइम, ये थोड़ा डिफरेंट होता है, इस पर रिसर्च भी हो रही है, लेकिन आ, ये समझ लो कि बस रिसीव करती है सिग्नल, ग्रोथ फैक्टर और माइटोजेंस, इसलिए ये ऑल द टाइम प्रेजेंट है, क्योंकि cell cycle को ग्रोथ फैक्टर्स तो चाहिए ना डिवीजन के लिए, और माइटोजेंस तो ये ऑल द टाइम प्रेजेंट होती है। Cyclin ई सेंट्रोसोम डुप्लीकेशन में मदद दे रही है, तो जी वन से एस फेज में ट्रांजिशन हो रही है उस टाइम होती है। Cyclin A centrosome duplication, helicase और पॉलीमरेज एंजाइम, इसके दो तीन फंक्शन है, उसके भी दो तीन फंक्शन है, लेकिन एक ही पीक एक्टिविटी जी टू में शो होती है एस फेज से लेकर। और एम cyclin बी और cyclin C D K one जो एम फेज के अंदर है, cyclin बी यहाँ पर एक्टिविटी शो करती है एम फेज के अंदर, मूव करवाती है सेल को from M phase to from G two phase to M phase. हम देखते हैं किस तरीके से cyclin और cyclin dependent kinase activate होते हैं और डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं और किस तरीके से ये डिफरेंट प्रोटीन्स को फॉस्फोरिलेट करवाती हैं। बेसिकली जो इसको एक्टिवेट करने, cyclin dependent kinase को एक्टिवेट होने के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं। कौन कौन सी? एक तो cyclin ही है, इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है साइक्लिन्स का, CDK का। फॉर सपोज यहाँ पर आके cyclin अटैच हो जाती है, पहला काम तो हो गया हमारा, ये थोड़ी बहुत एक्टिव हो चुकी है, अब CDK थोड़ा बहुत एक्टिव हो गया है, cyclin आकर इसके साथ अटैच कर चुका है, लेकिन अभी भी ये फुली तौर पर एक्टिव नहीं है। इसको फुली तौर पर एक्टिव होने के लिए ऑटो फॉस्फोरिलेशन चाहिए, यानी कोई और प्रोटीन आए या सेल्स की ऑटो फॉस्फोरिलेशन करवाए। ऑटो फॉस्फोरिलेशन हमारे पास इसका ये जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम टी लूप कहते हैं CDK का।
टी लूप, टी लूप के अंदर यहाँ पर इस पोजीशन पर, ठीक है, ये एक एंजाइम है तो प्रोटीन का ही बना हुआ है ना, तो प्रोटीन हमारे पास अमाइनो एसिड के डिफरेंट सीक्वेंस पॉलीमर से बनती है। तो यहाँ पर थ्रियोनिन, एक टी लूप के ऊपर थ्रियोनिन प्रोटीन होती है, अमाइनो एसिड होता है थ्रियोनिन। थ्रियोनिन जब तक फॉस्फोरिलेट नहीं होगा ये CDK cyclin complex activate fully तरीके से नहीं होगा और फंक्शन परफॉर्म नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि जब CDK एक्टिवेट होगा तो इसने क्या करना है, इसने डिफरेंट प्रोटीन्स को डिफरेंट प्रोटीन को फॉस्फोरिलेस करवाना है और उनको एक्टिवेट कराना है। तो इसको फॉस्फेट फॉस्फोरिलेस करवाने के लिए डिफरेंट प्रोटीन्स को इसको एनर्जी की ज़रूरत है। तो ये थ्रियोनिन क्या होता है, यहाँ पे एक क्लेफ्ट बना होता है इस लूप के ऊपर, जहाँ पर आके एक स्पेस होती है, पॉकेट होती है, क्लेफ्ट होता है, जिसके ऊपर आकर एटीपी ने अटैच करना है। फिर ये क्या करेगा, CDK एटीपी को हाइड्रोलाइज करवाएगा, उसको, उसका बॉन्ड तोड़वाएगा, फॉस्फेट बॉन्ड, एनर्जी प्रोडक्शन होगी, उस एनर्जी को यूज़ करके डिफरेंट प्रोटीन को फॉस्फोरिलेस करवाएगा। लेकिन जब थ्रियोनिन यहाँ पर प्रेजेंट है और इसने इसको ब्लॉक किया हुआ है, तो हमारी सेल के अंदर एक प्रोटीन होती है C cyclin dependent kinase, CDK activating, CDK activating kinase या कैक, कैक, ठीक है, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में कैक कह रहे हैं। ये कैक क्या करेगा, आके थ्रियोनिन की फॉस्फोरिलेशन करवाएगा। थ्रियोनिन जब एक बार फॉस्फोरिलेट हो जाएगा तो ये उस, ये उसकी जो ब्लॉकेज साइड से हट जाएगा और एटीपी जाके अटैच कर जाएगा, एटीपी हाइड्रोलाइज होगा, ये फुली तौर पर एक्टिव होगा, एनर्जी को यूज़ करके डिफरेंट टारगेट प्रोटीन को फॉस्फोरिलेस करवाएगा और डिफरेंट हर स्टेज के जो फंक्शन है उनको परफॉर्म करवाएगा। ठीक है, कैक एंजाइम इसकी फॉस्फोरिलेशन करवाता है। लेकिन जो cyclin प्रेजेंट होती हैं एम फेस के अंदर और cyclin dependent kinase, उसका थोड़ा सा डिफरेंट फंक्शन ये होता है कि वहाँ जो CDK वन प्रेजेंट होती है हमारे पास cyclin dependent kinase M phase के अंदर, उसके दो फॉस्फोरिलेशन साइट्स होती हैं। यानी कि अगर एम फेस की जो cyclin मैंने बात की पहले लिखी थी वो देख लेते हैं, CDK वन, ये CDK वन और इसके साथ अटैच कर गया हमारे पास cyclin बी आकर एम फेज़ वाला। ये कॉम्प्लेक्स मूव कराता है सेल को जी टू से एम फेज़ के अंदर। ठीक है, इसके बाद दो फॉस्फोरिलेशन साइट्स होती हैं, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। वही ये भी प्रोटीन है, तो यहाँ पर, जो यहाँ पर सेरीन प्रोटीन होती है, सॉरी टायरोसिन, यहाँ पर टायरोसिन प्रोटीन प्रेजेंट होती है और यहाँ पे थ्रियोनिन।
तो हमारे पास ये दोनों साइट्स फॉस्फोरिलेशन साइट्स हैं। तो क्या हमारे बॉडी, हमारे सेल के अंदर जो प्रोटीन्स होती हैं, दो प्रोटीन्स होती हैं, वो आकर इन दोनों को फॉस्फोरिलेट करवा देती हैं। एक प्रोटीन होती है वी वन और एक CAP protein, CAP. We one tyrosine को फॉस्फोराइलेस करवा देगी, कैप थ्रियोनिन को फॉस्फोरिलेट करवा देगी। लेकिन अब यहाँ एक मसला है, वी वन है ये इनहिबिटरी काइनेस एंजाइम है, यानी कि ये इनहिबिट कर दिया इसने सी डी के वन को आके, और कैप है ये एक्टिवेटरी काइनेस है, इसने एक्टिवेट किया उसको आकर। लेकिन जब इसने इनहिबिट कर दिया उसको तो ये अपना सी डी के कॉम्प्लेक्स अभी अपना फंक्शन परफॉर्म नहीं कर सकेगा जब तक कि ये टायरोसिन पी टायरोसिन से फॉस्फोराइलेस हट ना जाए। तो हमारे सेल के अंदर एक और एंजाइम होता है जिसे हम कहते हैं C D C twenty five, C D C twenty five, ये एक फॉस्फेटेज है। फॉस्फेटेज यानी कि ये आकर फॉस्फेट को रिमूव करवाता है डिफरेंट प्रोटीन्स के अंदर से। तो C D C twenty five जाकर इस टायरोसिन वाले पी को हटा देगा, जिस जो वी वन ने लगाया है इसको हटा देगा, और ये फुली तौर पे एक्टिव हो जाएगा और ये अपना फंक्शन परफॉर्म करेगा, सेल को मूव करेगा जी टू से एम फेज के अंदर। अब ये हमने, अब ये यहाँ पर एक क्यों असल में कराने की वजह ही क्या थी, अगर इसको वी वन वाले फॉस्फेट को हमने हटाना ही है तो वी वन ने पहले फॉस्फेट लगाया ही क्यों, उसको फॉस्फेट दिया ही क्यों, उसको इनएक्टिवेट किया क्यों? क्यों? क्योंकि जब जी टू फेज़ के अंदर सेल आ जाता है, सेल रुक जाता है थोड़ी देर के लिए, सेल देखता है कि उसका सेल का साइज़ प्रॉपर तरीके से इनलार्ज हो चुका है, सेल का जेनेटिक मटेरियल डुप्लीकेट हो चुका है, प्रॉपर तरीके से डीएनए रेप्लिकेशन फुली और कम्प्लीटली हो चुकी है। अगर नहीं होती तो सेल वेट करता है इस फॉर्म में, यानी कि यहाँ पे पी होता है ये इनएक्टिवेट फॉर्म में। जैसे ही सेल चेक कर लेता है कि अब रेडी है सेल डिवीजन के लिए, सेल का साइज़ प्रॉपर है, तो यहाँ से इस पी को हटा देते हैं हम और सेल डायरेक्ट मूव कर जाता है नेक्स्ट स्टेज पे। लेकिन अगर हम पहले ही इसको ना करें और डायरेक्ट इसको कर दें तो ये डायरेक्ट पहले प्री मैच्योर फॉर्म में सेल मूव कर जाएगा mitosis के अंदर। तो प्री मैच्योर फॉर्म में अगर मूव करेगा तो मदर जो डी, मदर जो सेल होता है और डॉटर सेल्स दो बनते हैं, तो उनका साइज़ सेम नहीं होगा, यानी मदर सेल बड़ा हो जाए और डॉटर सेल्स जो बनेंगे वो छोटे-छोटे बन जाएंगे और एक डिफेक्टिव सेल्स बनेंगे। तो इसलिए इंतज़ार किया जाता है जी टू फेज़ पर इस फॉर्म के अंदर, उसके बाद सी डी सी आकर इसको हटा देती है। अच्छा, ये जो एक्टिव कॉम्प्लेक्स बनता है पी हटने के बाद टायरोसिन से, इसे हम mitosis promoting factor कहते हैं, क्योंकि ये जी टू को एम फेज़ के अंदर मूव कर रहा है, यानी mitosis promoting factor. ये इस, इस कॉम्प्लेक्स का एक फैंसी नाम, एक नया नाम रख दिया है लोगों ने, रिसर्चर्स ने या बायोलॉजिस्ट ने, mitosis promoting factors factor, या इसको हम maturation promoting factor भी कह सकते हैं, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स बन जाता है और ये उसको मूव करा देता है सेल को अगले साइकिल के अंदर। तो cyclin dependent kinase की हमने वर्किंग देख ली, किस तरीके से वो नॉर्मली एक्टिवेट होता है, कौन सी प्रोटीन को हम फॉस्फोरेट कराते हैं उसको एक्टिव करने के लिए, और साइक्लिन्स अटैच करते हैं, डिफरेंट साइक्लिन्स कौन कौन से स्टेजेस पे प्रेजेंट होते हैं, क्या क्या फंक्शन उस स्टेज के ऊपर वो परफॉर्म करते हैं, और cell cycle किस तरह प्रोसीड करता है। और ग्राफ में हमने देख लिया कि cyclin डी ऑलवेज प्रेजेंट है, cyclin ई कहाँ पे पीक करता है, cyclin ए कहाँ पीक करता है, cyclin बी कहाँ पीक करता है। तो ये समझ आ गया होगा साइक्लिन्स का सारा प्रोसेस। अगर कोई मसला है अभी इस, इस लेक्चर के अंदर तो कमेंट्स में ज़रूर पूछें। Thank you.